तो कैसे हैं आप लोग? नमस्कार मित्रों, मैं Mahendra Goyal आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे Utkarsh Classes के यूट्यूब चैनल और एजुकेशनल ऐप पर। आप सभी का दोस्तों तहे दिल से, दिल की गहराइयों से स्वागत है, अभिनंदन है। प्यारे मित्रों सभी को नमस्कार, गुड मॉर्निंग, राधे राधे, कोटिशः नमन गुरुजी। ओके, जल्दी से आ जाओ, आ गया। हाँ जी हाँ जी, जय श्री राम, जय माता दी, राधे राधे, बोलो बाके बिहारी लाल की जय, जय बाबा री। चलिए दोस्तों शुरू करें। हाँ जी हाँ जी हाँ जी, चलो बहुत बढ़िया। कुछ बच्चे बड़े मस्त होते हैं, वो क्या बोल रहे हैं आते ही कि जब तक गुरुजी नहीं आ जाते तब तक वीडियो को लाइक और शेयर करो। ये बहुत अच्छी बात बोली इस बच्चे ने, मैं इस बच्चे का फैन हो गया हूं। दिनुगु दिनुगुरा राम गुड़जी, ओके टक्का ही थो, मैं नहीं समझियो, ठीक है। हाँ जी हाँ जी हाँ जी, चलो चलो बहुत बढ़िया, शुरू करते दोस्तों आज की क्लास। ये देखो आपके मैंने कमेंट पढ़ लिए, आपसे मैंने बातें कर ली, दो मिनट का Time दिया बहुत है। अब अट्ठावन मिनट तक केवल पढ़ेंगे, अट्ठावन मिनट तक अब केवल पढ़ना है दोस्तों, ठीक है ना। मैं कमेंट देखता नहीं हूं, आपको पता ही है, मेरी आदत नहीं है पढ़ाना मतलब पढ़ाना, क्योंकि आपके कमेंट मतलब अच्छे भी आते हैं और कभी कभार ऐसे आते हैं कि हाय सोनिया, हाय मीना, हाय पता नहीं तुम क्या बातें करते हो, मुझे खुद को समझ में नहीं आता, तो वो Time पास होता है फालतू का, ठीक है। अगर आपके कमेंट वास्तव में अच्छे हो, केवल डाउट के कमेंट हो, केवल प्रॉब्लम के कमेंट हो, तो तो मैं पढ़ूं। तुम बीच में आपस में दोस्ती करने लग जाते हो, what is this, आपस में दोस्तियां कर रहे हो तुम लोग। चलो आज का टाइटल आपने पढ़ लिया था, थंबनेल आपने पढ़ लिया था, समय चाल एवं दूरी। मैंने लिखा था बेसिक बातें। क्या लिखा था? बेसिक बातें। तो आज अपन केवल बेसिक बातें करेंगे समय चाल एवं दूरी पर। आज की पूरी क्लास बेसिक पे रहेगी। आज का बेसिक पढ़ लिया तो कल की क्लास समझ में आ जाएगी, परसों की क्लास समझ में आ जाएगी, बस केवल बेसिक बातें करेंगे, ठीक है दोस्तों। सभी को गुड मॉर्निंग, सभी को गुड मॉर्निंग। लाइक शेयर जरूर करें, ये बहुत अच्छी बात बोल रहा है। हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी, पढ़ा दूंगा, मिश्रण पढ़ाना है पढ़ा दूंगा यार, मस्त रहो ना आप। आप तो अभी से मॉडल पेपर सॉल्व करना शुरू हो जाओ, जो जो टॉपिक पढ़ा दिए उन पे तो काम करो। मुझे पता भी कोर्स कंप्लीट नहीं हुआ है, जब मैं बोलूँ ना कोर्स कंप्लीट तब बोलना कि सर ये बाकी रह गया, आप बोल नहीं पाओगे, ठीक है। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। बहुत ज्यादा Time दे दिया आज मैंने फालतू बातों पे। शुरू करते हैं दोस्तों आज की क्लास, समय चाल एवं दूरी। अपने एनटीपीसी लेवल में जितने क्वेश्चन बन सकते हैं उतने क्वेश्चंस पे आज अपन बात करेंगे, समय चाल एवं दूरी पे। कोई सोचता है कि सर मैं यहीं पर सीजीएल की तैयारी कर लूं, नहीं होगी बेटा। आप अगर इस वीडियो को देखकर सोच रहे हो कि अब तो मैं सीजीएल बन जाऊंगा, नहीं बन सकते। सीजीएल में बहुत ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, है ना। हाँ, ये एसएससी सीएचएसएल में थोड़ा बहुत चला लो, एमटीएस में चला लो, बट ये स्पेशली फॉर एनटीपीसी और ग्रुप डी है, हर किसी में चलाने की कोशिश मत करना, ठीक है।
समय, चाल एवं दूरी, time speed and distance, time speed and distance. So आइए मेरे प्यारे बच्चों, distance, time speed and distance, समय चाल एवं दूरी। केवल बेसिक बातें करेंगे। सबसे पहली बात, चरण स्पर्श आपने sir pipe system, very good. क्या पता नहीं क्या लिखा है, इसलिए मैं कमेंट पढ़ता भी नहीं हूं, पता नहीं क्या लिखते हैं बच्चे। सबसे पहले देखो चाल बराबर, सबसे पहले आप फॉर्मूला जानते हो, चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटा समय। बोलो जानते हो कि नहीं? चाल बराबर दूरी बटा समय सब जानते हैं। गली के नुक्कड़ के कोने कोने पर बैठे हुए हर बच्चा जानता है कि चाल बराबर दूरी बटा समय होता है। और समय बराबर दूरी बटा चाल, समय बराबर दूरी बटा चाल, ये भी हर बच्चा जानता है। और दूरी बराबर चाल इंटू समय, दूरी बराबर चाल इंटू समय, ये भी हर एक बच्चा जानता है। ये तीन फॉर्मूले तो कोई किसी को भी पूछ लो, हर एक कोई भी बता देगा कि इसका फॉर्मूला ये होता है, ठीक है। अच्छा, दूसरी बात, किलोमीटर प्रति घंटे को, किलोमीटर प्रति घंटा को, किलोमीटर प्रति घंटा को अगर बदलना है मीटर प्रति सेकंड में, किलोमीटर प्रति घंटा को बदलना है मीटर प्रति सेकंड में, तो गुणा कर देना पांच बटे अठारह से। किलोमीटर प्रति घंटा को बदलना हो मीटर प्रति सेकंड में, गुणा कर देना पांच बटे अठारह से। और मीटर प्रति सेकंड को, मीटर प्रति सेकंड को अगर आपको कन्वर्ट करना है किलोमीटर प्रति घंटा में, किलोमीटर प्रति घंटा में अगर आपको कन्वर्ट करना है, तो मेरे प्यारे बच्चों, मेरे प्यारे मित्रों, मेरे प्यारे दोस्तों और मेरे प्यारे टीचरों जो मुझको देखकर अभी पढ़ रहे हैं, जरूरी है जी, सबको पढ़ना जरूरी है, चाहे बच्चा हो चाहे शिक्षक हो, कोई भी पढ़ रहा है पढ़ना जरूरी है। यही से पढ़ के तो आगे वो पढ़ाएगा, या आप आगे गवर्नमेंट जॉब लोगे, सरकारी नौकरी लोगे, है ना, तो ये वीडियो सब देख सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। किलोमीटर प्रति घंटा को बदलना है मीटर प्रति सेकंड में, गुणा करना है पांच बटे अठारह से। और मीटर प्रति सेकंड को बदलना है किलोमीटर प्रति घंटा में, तो गुणा करना है अठारह बटे पांच से। बेसिक बातें, क्या बोला, बेसिक बातें। अगला देखो प्यारे बच्चों, औसत चाल। क्या औसत चाल? औसत चाल पे अगर मैं बात करूं, अगर मैं औसत चाल पे बात करूं, यानी कि मैं एवरेज स्पीड पर बात करूं, यानी कि मैं अगर एवरेज स्पीड पर बात करूं, एवरेज स्पीड पर अगर मैं बात करूं, तो दो बातें करनी पड़ेगी। पहली बात, पहली बात तो यह है कि यदि दूरियां समान हो, पहली बात तो यह है यदि दूरियां समान हो, यदि दूरियां क्या हो, समान हो, उस केस में क्या कह सकता हूं, यदि दूरियां समान हो तो पहली बात दो चालों के लिए, दो चालों के लिए, दो चालों के लिए औसत चाल, अगर दूरियां समान हो तो औसत चाल का फॉर्मूला हो जाएगा two x y upon x plus y. ये x और y क्या है, चालें हैं। अगर दूरियां समान हो तो औसत चाल का फॉर्मूला दो चालों के लिए ये होता है, तीन चालों के लिए प्यारे बच्चों, तीन चालों के लिए, तीन चालों के लिए हो जाएगा औसत चाल, तीन चालों के लिए औसत चाल बराबर हो जाएगा three x y z upon x y plus y z plus z x. ये मैं कब की बात कर रहा हूं, जब चाले, जब दूरियां क्या हो, समान हो। हाँ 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 जी हाँ जी, मस्त लिख रहा है ये छोरा, जो भी लिख रहा है, पूरा तो नहीं पढ़ पा रहा हूं, अधूरा अधूरा पढ़ रहा हूं। चार चालों के लिए, चार चालों के लिए, बोलो चार चालों के लिए औसत चाल, चार चालों के लिए औसत चाल की अगर मैं बात करूं तो मेरे प्यारे बच्चों चार बटा औसत चाल, चार बटा औसत चाल बराबर एक बटा पी प्लस एक बटा क्यू प्लस एक बटा आर प्लस एक बटा एस। चार चालों की बात करूं तो औसत चाल का फॉर्मूला ये, ये कब की बात हो रही है, जब दूरियां समान हो, ठीक है। अच्छा, एन चालों के लिए, किसके लिए, एन चालों के लिए। भाई चाल दो है तीन है वो तो ठीक है, अगर चालें एन हो तो तो मेरे प्यारे बच्चों, मेरे प्यारे मित्रों, एन चालों के लिए एन बटा औसत चाल, एन बटा औसत चाल बराबर एक बटा पी प्लस एक बटा क्यू एक बटा R plus dot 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 N तक, मतलब जहां तक की चालें पूछी है वहां तक ले लो, एक बटा पी एक बटा क्यू एक बटा आर. ठीक है दोस्तों, बोलो बोलो, हाँ जी हाँ जी, बोलो, बात समझ में आ गई क्या? ये कब की बात है, जब दूरियां क्या हो, समान हो, जब दूरियां क्या हो, समान हो। जब दूरियां असमान हो तब, दूसरा समझो, जब दूरियां असमान हो, यदि दूरियां असमान हो, यदि दूरियां असमान हो, यदि दूरियां असमान हो तो मेरे प्यारे बच्चों औसत चाल का फॉर्मूला बोलो, क्या बोल दोगे? औसत चाल बराबर कुल दूरी, औसत चाल बराबर कुल दूरी बटा कुल समय, औसत चाल बराबर कुल दूरी बटा कुल समय। ये कब की बात है, जब दूरियां क्या हो, असमान हो, अलग अलग डिस्टेंस हो, तब ये लग जाएगा। यहां तक मैटर क्लियर। अब समझो, समझो मित्रों, दूरी का फॉर्मूला, दूरी का फॉर्मूला समझो। दूरी अगर मुझे क्या निकालनी है, दूरी निकालनी है, क्या निकालनी है, डिस्टेंस। क्या निकालनी है, डिस्टेंस निकालनी है।
तो दूरी के लिए आपको दो फॉर्मूले आने चाहिए, Distance निकालने के लिए दो फॉर्मूले हमें आने ही चाहिए। पहला तो फॉर्मूला जो आपको आना चाहिए वो है, पहला फॉर्मूला जो आपको आना चाहिए वो है दूरी बराबर चालों का गुणा, चालों का गुणा बट्टा चालों का अंतर, चालों का गुणा बट्टा चालों का अंतर इंटू समयांतराल, इंटू समयांतराल, वो भी किसमें, घंटों में, किसमें, घंटों में। मैं एक बार सारी बेसिक बातें कर लेता हूं, फिर क्वेश्चन पे आऊंगा, तो बेसिक बातें करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्वेश्चन करेंगे सीधे। और एक और फॉर्मूला जो आपको दूरी के लिए याद रखना है वो है मेरे प्यारे बच्चों, चालों का गुणा, चालों का गुणा बटा चालों का योग, चालों का गुणा बटा चालों का योग इंटू कुल समय। और कुल समय भी बोलो किसमें, घंटों में। अरे कुल समय बोलो किसमें, घंटों में। बोलो सही बात है कि नहीं है? दो दूरियों के फॉर्मूले याद रह जाएंगे। अगर समय अंतराल दे रखा है तो यहां चालों का अंतर आएगा, और अगर यहां टोटल Time दे रखा है तो यहां टोटल चाल आएगी। सही है जी, इतना कर लोगे। अब देखो इसके बाद क्या है, ये दूरी हो गई, ये लाइन मजे नहीं आई, कोई और कलर लेते हैं, ये लो। हाँ जी, अब देखो अगर मान लो कोई ऐसी बस आपके ध्यान में है जो एक शहर से दूसरे शहर जा रही है और गांव-गांव होते हुए जा रही है, ढाणी ढाणी होते हुए जा रही है, तो ऐसा तो है ही है कि वो हर गांव जाके रुकेगी, फिर अपनी स्पीड बढ़ाएगी, फिर थोड़ी रुकेगी। भाई पैसेंजर बाहर आएंगे, अंदर बैठेंगे तो रुकना तो पड़ेगा ना। तो अगर एक शहर से दूसरे शहर जा रही है और बीच में गांव-गांव रुक रही है, तो वो कुछ कुछ मिनट के लिए रुक रही है। तो ये पूछा जाता है कि बताओ वो एक घंटे में कितने मिनट रुकी रही। इसको बोलते हैं प्रति घंटा विश्रांति काल। इसको क्या बोलते हैं मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, होनहार छात्रों, इसको बोलते हैं प्रति घंटा विश्रांति काल। तो आपको ध्यान रखना है कि प्रति घंटा विश्रांति, प्रति घंटा विश्रांति काल, प्रति घंटा विश्रांति काल का फॉर्मूला क्या होता है यह आपको पता होना चाहिए। फॉर्मूला होता है चालों का गुणा चालों का अंतर चालों का अंतर बटा वास्तविक चाल, चालों का अंतर बटा वास्तविक चाल इंटू बोलो साठ। उत्तर किसमें आएगा? मिनट में आएगा। अगर पूछ लिया जाए कि बताओ वह एक घंटे में कितने मिनट तक रुकी रही, एक्चुअली वो उसको थोड़ी थोड़ी देर के लिए रुकना तो पड़ रहा ही है, तो उसकी चाल भी तो धीरे, एकदम फास्ट से धीमी करेगा, रुकेगा, फिर धीमे धीमे बढ़ेगी चाल। ऐसे तो है नहीं अस्सी की स्पीड से चल रही है, जीरो की स्पीड पे आ गई, एक्सीडेंट वाली बात हो गई है। ऐसा तो होगा नहीं। अस्सी से साठ, सत्तर, साठ, पचास, तीस, जीरो पे, फिर जीरो से दस, बीस, अस्सी तक आएगी। तो एक घंटे में कितने मिनट तक विश्राम किया, उसका फॉर्मूला है चालों का अंतर बटा वास्तविक चाल इंटू साठ। ठीक है, अब बात करते हैं सापेक्ष चाल की। अब ये सापेक्ष चाल क्या है? चोर पुलिस वाले सवाल नहीं होते, चोर ने पुलिस, पुलिस ने चोर को पकड़ा या चोर ने पुलिस को पकड़ा, we don't know, जो भी पकड़ा पकड़ी करे, तो पकड़ा पकड़ी वाले सवाल किससे करते हैं? सापेक्ष चाल से। मेरे प्यारे बच्चों, सापेक्ष चाल का मामला देखो। सापेक्ष चाल, सापेक्ष चाल का मतलब होता है, इंग्लिश में तो ये होता है रिलेटिव स्पीड, इंग्लिश में तो बोलते हैं रिलेटिव स्पीड। अब ये कैसे काम करती है देखो, माना दो चालें, माना दो चालें, दो तरह की स्पीड दे रखी है, x kilometre प्रति घंटा व y kilometre प्रति घंटा हो। दो चालें हमें दे रखी है, x kilometre प्रति घंटा और y kilometre प्रति घंटा। तो मेरे प्यारे बच्चों, सापेक्ष चाल, यदि दिशाएं समान हो, यदि दिशाएं समान हो, मतलब आगे आगे चोर पीछे पीछे पुलिस, आगे आगे चोर पीछे पीछे पुलिस, अगर दिशाएं समान हो तो चालें घट जाएगी, चालें घट जाएगी। अगर दिशाएं समान हो तो मेरे प्यारे प्यारे बच्चों सापेक्ष चाल, सापेक्ष चाल हो जाएगा x minus Y kilometre प्रति घंटा। सही है, ध्यान रखना धारा नाव में ये उल्टा हो जाएगा, फिर खैर धारा नाव की बात धारा नाव में करेंगे। यदि दिशाएं, यदि दिशाएं विपरीत हो, यदि दिशाएं विपरीत हो, मतलब एक ट्रेन यूं आ रही है एक ट्रेन यूं आ रही है, यूं यूं समझते हो ना, गुड। एक ट्रेन यूं आ रही है एक ट्रेन यूं आ रही है, जब दिशाएं विपरीत हो, जब दिशाएं क्या हो, विपरीत हो, तो ये डिस्टेंस दोनों मिलकर तय कर रहे हैं। मान लो ये कोई डिस्टेंस है, आपकी फोन की स्क्रीन देख लो, ये कोई डिस्टेंस है, एक छोरा यूं आ रहा है, एक छोरा यूं आ रहा है, तो इस Distance को कवर किया दोनों ने मिलकर, दोनों ने मिलकर कवर किया। तो मेरे प्यारे बच्चों सापेक्ष चाल, सापेक्ष चाल क्या हो जाएगी, दोनों की चालों का योग, x plus Y kilometre प्रति घंटा। सही है क्या? बोलो सही बात है कि नहीं है? है नहीं? आओ, ये हो गई सापेक्ष चाल, रिलेटिव स्पीड। चलो इतना तो बेसिक हो गया, अभी भी थोड़ा बहुत बेसिक बात बाकी है, पर अभी जितना बेसिक पढ़ाया उन पे क्वेश्चन कर ले। हाँ जी, है नहीं? किसका ब्रेकअप हो गया? हाँ ब्रेकअप हो गया सर। अरे यार तुम्हें पढ़ाने के वक्त तुम्हें ब्रेकअप की याद आ रही है, हद करते हो यार तुम भी, हैं। मतलब मैं पढ़ा रहा हूं और एक बच्ची या बच्चा जो भी कह रहा है सर ब्रेकअप हो गया। बहुत अच्छी बात है, ये तो अच्छी बात है, Time से पहले ब्रेकअप हो गया, एग्जाम से पहले ब्रेकअप हो गया, वरना एग्जाम के Time होता तो कुछ अच्छा नहीं लगता है। चलिए बोलो, बात समझ में आ गई ना? अभी मैंने जितना बेसिक पढ़ाया है उन पर क्वेश्चन कर लूं पहले एक बार, फिर जो बाकी बचा हुआ बेसिक है उन क्वेश्चंस के बाद बताऊं तो बेहतर रहेगा। सही है? चलो चलो चलो, हाँ जी हाँ जी। देखो पहला सवाल, सवाल इजी है करना आपको, ग्रुप डी वालों एनटीपीसी वालों अपने समय चाल वाले क्वेश्चन बहुत इजी आते हैं, बहुत इजी। आप पहला क्वेश्चन करिए फटाफट। हाँ जी हाँ जी सर, सीजीएल के हिसाब से नहीं पढ़ा हूं। नहीं नहीं, ये सीजीएल के हिसाब से है ही नहीं, मैंने कब बोला कि ये उसके हिसाब से है। एनटीपीसी पढ़ा रहा हूं ना। हाँ एनटीपीसी पढ़ा रहा हूं, सीजीएल पढ़ा ही नहीं रहा हूं मैं। आपको मैंने कब बोला कि मैं सीजीएल पढ़ा रहा हूं? ठीक है। सविता की चाल पचास मीटर प्रति सेकंड है, तो बताओ उसकी प्रति मिनट चाल क्या है। देखो प्यारे बच्चों समझो जरा, सविता की चाल पचास मीटर प्रति सेकंड है तो बताओ उसकी प्रति मिनट चाल क्या है। देखो इसको आप दो तीन तरीकों से कर सकते हो। जैसे ये कह रहा है पचास मीटर प्रति सेकंड, इसका मतलब क्या हुआ, एक नॉर्मल सी बात करूं तो एक सेकंड में कितने मीटर चल रही है, पचास मीटर। अगर सविता एक सेकंड में पचास मीटर चल रही है तो प्रति मिनट पूछा है, तो साठ सेकंड में बोलो, क्योंकि एक मिनट में साठ सेकंड होता है, पचास मीटर इंटू साठ सेकंड, बोलो सही है क्या? बोलो एक मिनट की चाल बोलो कितनी आ गई, साठ सेकंड में एक मिनट होता है, छह पंजे तीस, तीन हजार। तीन हजार मीटर का मतलब क्या समझे, तीन किलोमीटर। बोलो जी एक मिनट की चाल कितनी आ गई, तीन किलोमीटर, एकदम इजी। अरे बोलो बात समझ में आ गई एकदम, कितना हो गया तीन किलोमीटर, कोई दिक्कत ही नहीं है। जब एक सेकंड में पचास मीटर तो साठ सेकंड में पचास इंटू साठ, तो बताओ एक मिनट में गुणा कर दूंगा कितना आ गया, तीन हजार मीटर मतलब तीन किलोमीटर। सही है।
एक व्यक्ति अड़तालीस किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से नौ घंटे में यात्रा तय करता है। यदि वह उस यात्रा को आठ घंटे में तय करना चाहे तो उसे किस चाल से चलना पड़ेगा? आप तो सिंपली ये देखो, दूरी समान है, दोनों कंडीशन में दूरी क्या है? समान है, यात्रा समान है। तो बोलो दूरी का फॉर्मूला क्या होता है? चाल इंटू समय। दूरी बराबर चाल इंटू समय बराबर चाल इंटू समय। अरे दूरी का फॉर्मूला क्या होता है? चाल इंटू समय। लगाओ, चाल कितनी अड़तालीस की, समय कितना नौ घंटे। चाल कितनी पता ही नहीं, समय कितना आठ घंटे। मतलब ये जो दूरी है, ये जो दूरी है आठ घंटे में अगर तय करनी है किस चाल से चलना पड़ेगा? बोलो आठ एकम आठ, आठ छिंग अड़तालीस, बोलो नौ छिंग चौपन। अरे नौ छिंग चौपन, चौपन किलोमीटर प्रति घंटा बराबर एक्स। बोलो कितना आ गया? चौपन आ गया। कोई तकलीफ हुई क्या एनटीपीसी ग्रुप डी वालों? कोई तकलीफ नहीं, आगे बढ़ो। एक साइकिल सवार को आठ घंटे में अस्सी किलोमीटर की दूरी तय करनी है। यदि उसने पांच घंटे में केवल चौथाई दूरी तय की हो तो बताओ वह शेष दूरी शेष बचे समय में तय करने के लिए किस चाल से चलना पड़ेगा। सबसे पहला काम देखो प्यारे बच्चों, आठ घंटे में अस्सी किलोमीटर, पांच घंटे में केवल चौथाई दूरी तय करी है। अब देखो चलना कितना था, आठ घंटे में कवर करना था अस्सी किलोमीटर, आठ घंटे में कवर करना था अस्सी किलोमीटर, पांच घंटे में केवल चौथाई दूरी तय करी, केवल चौथाई। अस्सी का चौथाई बोलो कितना होता है? बीस। अस्सी का चौथाई बोलो कितना होता है? बीस। शेष दूरी बोलो, शेष समय कितना बचा? तीन घंटे। शेष समय बचा तीन घंटे, शेष दूरी बोलो साठ किलोमीटर। शेष समय बचा तीन घंटे, शेष दूरी बोलो साठ किलोमीटर। बोलो सही है क्या? हमें क्या चाहिए? चाल। बोलो बोलो चाल बराबर दूरी बटा समय। अरे चाल बराबर क्या? दूरी बटा समय। बोलो दूरी कितनी बाकी रह गई? साठ। अरे बोलो समय कितना रह गया? तीन घंटे। दूरी कितनी? साठ किलोमीटर। समय कितना? तीन घंटे। बोलो कितना आ गया? बीस किलोमीटर प्रति घंटा की बोलो क्या आ गई? चाल आ गई। बोलो शेष दूरी को समय पर तय करने के लिए बीस की चाल से चलना पड़ेगा। Very very good.
सोहन किसी स्थान पर बीस की चाल से जाता है, तीस की चाल से वापस आता है, औसत चाल बताओ। जब एक फिक्स दूरी तक जा रहा है, एक फिक्स दूरी तक वापस आ रहा है, तो दूरी समान रही। तो जब दूरियां समान हो, तो जब दूरियां समान हो तो औसत चाल का फॉर्मूला बोलो क्या हो जाएगा, two x y upon x plus y. औसत चाल का फॉर्मूला बोलो क्या लगा दूंगा, two x y upon x plus y. लगवा दीजिए, टू एक्स कितना ट्वेंटी, वाई कितना थर्टी, अपॉन बोलो twenty plus thirty, two x y upon x plus y. ठीक है। अच्छा यूं नहीं कि बीस से बीस गया, तीस से तीस गया, थोड़ा गुणा और प्लस का भी लिहाज रख देना। दो दूनी चार, चार तीन बारह सौ बटा बीस और तीस पचास, जीरो से जीरो गया, एक सौ बीस में पांच गया, चौबीस किलोमीटर प्रति घंटा। अरे बोलो कितना आ गया, चौबीस किलोमीटर प्रति घंटा आ गया। कोई तकलीफ हो तो बताओ एनटीपीसी ग्रुप डी वालों, कोई तकलीफ नहीं। और ये क्वेश्चन आए हुए हैं, औसत चाल वाले क्वेश्चन आपके एनटीपीसी में ग्रुप डी में कई बार आ रखे हैं। अगला देखो, प्रवीण अपनी यात्रा का कुछ पार्ट अठारह किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से, कुछ पार्ट पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से तथा कुछ भाग अठारह किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से तय करता है। यदि वह तीनों अवस्थाओं में समान दूरी तय करे, तीनों अवस्थाओं में समान दूरी तय करे तो पूरी यात्रा में उसकी औसत चाल क्या है? पूरी यात्रा में उसकी औसत चाल बताओ। मित्रों जब दूरियां समान हो, जब दूरियां समान हो तो औसत चाल का फॉर्मूला तीन चालों के लिए बोलो क्या होगी? औसत चाल का फॉर्मूला होगा three x y z upon x y plus y z plus z x. जब दूरियां समान हो तो तीन चालों के लिए औसत चाल का formula three x y z upon x y plus y z plus z x. Clear? लगाओ तीन इंटू अठारह इंटू पंद्रह इंटू अठारह बटे मान रख दो बस, अठारह इंटू पंद्रह प्लस पंद्रह इंटू अठारह प्लस अठारह इंटू अठारह। बोलो सही है क्या? अरे सही है ना? हाँ जी बोलो। अठारह तिया चौपन, अठारह तिया चौपन, पंद्रह इंटू अठारह बटा, देखो इधर भी अठारह आ रहा है, इधर भी अठारह आ रहा है, इधर भी अठारह आ रहा है, अठारह कॉमन ले लो, तीनों में अठारह आ रहा है, पंद्रह यहां रह गया, यहां पंद्रह रह गया, यहां अठारह रह गया, और तीनों में मैंने दोस्तों कॉमन क्या ले लिया, अठारह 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 कॉमन। सही है क्या?
तीनों से मैंने अट्ठारह क्या ले लिया, कॉमन ले लिया। बोलो अट्ठारह से अट्ठारह क्या हो गया, शहीद हो गया। रहा कितना बोलो, चौपन इंटू पंद्रह, पंद्रह पंद्रह तीस अठारह अड़तालीस। अरे बोलो सही है क्या, छह आठ अड़तालीस छह नमानी चौपन, सही बोल रहा हूं। पंद्रह नम एक सौ पैंतीस, एक सौ पैंतीस बटे आठ, बोलो कितना आ जाएगा, आठ एकम आठ, कितना रहा पांच, आठ छंग अड़तालीस, कोई है क्या, ये रहा सोलह पॉइंट सत्यासी। बोलो बात समझ में आ गई, यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं है। हाँ जी हाँ जी, पढ़ा दूंगा पढ़ा दूंगा, हाँ जी हाँ जी ठीक है। बोलो सही है क्या। अगला देखो, हरि अपनी यात्रा की साठ किलोमीटर की दूरी तीस किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से और चालीस किलोमीटर दूरी बीस किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से तय करता है, तो पूरी यात्रा में उसकी औसत चाल क्या है। ठीक है, इस बार देखो दूरियां क्या है, इस बार दूरियां आप देखो अलग अलग है, इस बार दूरियां क्या है, अलग अलग है। तो मेरे प्यारे बच्चों, जब दूरियां असमान हो तो जब दूरियां असमान हो तो औसत चाल का फॉर्मूला क्या होता है, कुल दूरी बटा कुल समय, यही फॉर्मूला होता है ना। तो पहले कुल समय निकालो, क्योंकि हमारे पास दूरियां तो दे रखी है साठ किलोमीटर और चालीस किलोमीटर, बट कुल समय हमें नहीं दे रखा है, तो पहले समय निकालो। बोलो समय का फॉर्मूला, समय पहला वाला समय निकालो, समय बराबर दूरी बटा चाल। बोलो समय बराबर दूरी बटा चाल। बोलो दूरी कितनी, साठ की। बोलो चाल कितनी, तीस की। बोलो कितने घंटे लगे, दो घंटे। एच का मतलब आवर्स यानी घंटे, ठीक है ना। दूसरा वाला समय निकालो, दूसरा वाला समय निकालो प्यारे बच्चों, समय बराबर दूरी बटे चाल, समय बराबर दूरी बटे चाल। बोलो दूरी कितनी, चालीस, चाल कितनी, बीस। बोलो कितने घंटे, दो घंटे। बोलो सही है कि नहीं है, सही है। इतना बोलो सही है, टकाटक है, सेटो सेट है ना। अब देखो औसत चाल पूछी है, बोलो औसत चाल का फॉर्मूला क्या समझे, औसत चाल का फॉर्मूला हो गया कुल दूरी बटा कुल समय। औसत चाल का फॉर्मूला बोलो कुल दूरी बटा कुल समय। ये फॉर्मूला तो जानते ही हो ना, कुल दूरी बटा कुल समय औसत चाल का। बोलो कुल दूरी कितनी, कुल दूरी कितनी, साठ और चालीस। कुल दूरी हो गई साठ प्लस चालीस। कुल समय बोलो दो घंटे प्लस दो घंटे। अरे सही है क्या, दो घंटे प्लस दो घंटे, साठ और चालीस सौ हो गया, दो और दो चार हो गया। बोलो सौ बटा चार कितना आ गया, पच्चीस किलोमीटर प्रति घंटा। बोलो बात समझ में आई क्या, बात क्लियर हो गई, कोई तकलीफ तो को नहीं, सब सेटो सेट है, यहां तक मामला सेट है। अच्छा, Time Speed Distance का क्वेश्चन हर बार आया है, ये तो आप जानते ही हो, है ना। क्वेश्चन इसका हर बार आया, चाहे वो ट्रेन पे आया हो, चाहे वो धारा नाव पे आया हो, चाहे चोर पुलिस का आया हो, चाहे औसत स्पीड का आया हो, स्पीड का एक क्वेश्चन तो आता ही आता है। ठीक है बच्चों, हाँ जी, बहुत बढ़िया कर रहे हो, बहुत बढ़िया कर रहे हो दोस्तों, बहुत अच्छा कर रहे हो। एक व्यक्ति समान दूरियों को, दूरियां समान है, तीन की चाल, चार की चाल और पांच की चाल से तय करने में टोटल सैंतालीस मिनट लेता है, कुल दूरी किलोमीटर में क्या होगी? ठीक है, हाँ जी हाँ जी। अभी कोई बच्चा कह रहा सर आप अभिजीत की तरह दिखते हो। अभिजीत कौन सा वाला? अब वो अरिजीत है या अभिजीत है? मतलब अरिजीत कौन सा है, अभिजीत कौन सा है? चलो ढूंढेंगे दोस्तों, गूगल करेंगे कि मैं किसकी तरह दिखता हूं। अच्छा देखो, समान दूरियां हैं, तीन चालें दे रखी है, तीन चार और पांच। समय कितना दे रखा है? सैंतालीस मिनट। हमें पूछी क्या है? दूरी। दूरी का फॉर्मूला क्या होता है? दूरी बराबर होता है चाल इंटू समय। हमें समय तो दे रखा है सैंतालीस मिनट, निकालने क्या पड़ेगी? चाल। क्या निकालनी पड़ेगी? चाल। और चाल बोलो तीन चार पांच, एक चाल बना दो। तीन तीन चालें दे रखी है, कौन सी चाल लो? एक चाल ले लो। अरिजीत सावंत है क्या? अरिजीत सिंगर है? अच्छा अच्छा वही है ना अरिजीत सिंगर, तो वही वो है ना, क्योंकि तुम ही हो तुम ही हो। अरिजीत सिंह सिंगर है। अच्छा, अब अरिजीत सिंगर कौन सा वाला? चलो देखो, औसत चाल, औसत चाल, औसत चाल बराबर निकाल लो। तीन चालें दे रखी है तो three X Y Z upon X Y plus Y Z plus Z X. औसत चाल बराबर, हाँ, three X Y Z upon X Y plus Y Z plus Z X. लगाओ फॉर्मूला, तीन इंटू तीन इंटू चार इंटू पांच बट्टा तीन इंटू चार प्लस चार इंटू पांच प्लस पांच इंटू तीन। बोलो सही है क्या? सही है। हाँ जी, कितना आ गया बच्चों? तीन तिया नौ चौक छत्तीस पंजे एक सौ अस्सी बटा तीन चौक बारह, चारों पंजे बीस, पांच तीन पंद्रह। तीन चौक बारह, चारों पंजे बीस, बीस और बारह बत्तीस, हाँ बत्तीस, बत्तीस और ये कितना सैतालीस, फोर्टी सेवन। जोड़ के देख लेना, फोर्टी सेवन किलोमीटर प्रति घंटा। हाँ, एयरफोर्स वाई ग्रुप में मैथ आती है, बिल्कुल आती है बॉस, आती है। अब बार बार कॉपी पेस्ट मत करो यार, है ना। आओ दोस्तों, आ, दूरी पूछी है, दूरी बराबर क्या होता है? दूरी बराबर चाल इंटू समय। बोलो दूरी बराबर क्या होता है? चाल इंटू समय। दूरी बराबर चाल इंटू समय। बोलो चाल कितनी है? एक सौ अस्सी बटा सैतालीस है। बोलो समय कितना है? अरे समय कितना है? सैतालीस मिनट है। समय कितना है? सैतालीस मिनट है। चाल किलोमीटर प्रति घंटा में है तो समय मिनट में है, बटा साठ कर दो, घंटों में कन्वर्ट हो जाएगा, है ना। सैतालीस से सैतालीस गया, साठ एक बार, साठ तीन बार, बोलो कितने किलोमीटर? तीन किलोमीटर। बोलो बात समझ में आ गई क्या? दूरी बराबर कितने किलोमीटर? तीन किलोमीटर आ जाएगा। बोलो बात समझ में आ गई क्या? कोई तकलीफ तो नहीं है? हाँ जी, रसगुल्ला खिलाओ, वो तो मैं खा गया, बचा ही नहीं आपके लिए, क्या करूं? ठीक है, आगे बढ़ो। सीता जब चार की चाल से बाजार जाती है नौ मिनट लेट पहुंचती है, और जब वो पांच की चाल से जाती है, मतलब दौड़ती दौड़ती जाती है, तो सात मिनट पहले ही पहुंच जाती है। घर से बाजार की दूरी बताओ। मतलब चार की चाल से गई नौ मिनट लेट हो गई, पांच की चाल से गई तो सात मिनट पहले ही पहुंच गई। दूरी पूछी है। मैंने आपको दूरी का फॉर्मूला बताया क्या? यस, बिल्कुल बताया। बोलो दूरी का फॉर्मूला। हाँ जी, दूरी बराबर, दूरी बराबर होता है चालों का गुणा, दूरी बराबर होता है चालों का गुणा बटा चालों का अंतर, चालों का गुणा बटा चालों का अंतर इंटू समय अंतराल। बोलो ऐसा फॉर्मूला मैंने लिखवाया कि नहीं लिखवाया है वो बताओ, लिखवाया कि नहीं लिखवाया? लिखवाया था ना। जब चाल, ये दूरी का फॉर्मूला जब भी पूछे तो ये हो जाता है, ठीक है ना। लगाओ चालों का गुणा चार इंटू पांच, चालों का अंतर, चालों का अंतर बोलो चार में से पांच गया एक, चालों का अंतर एक इंटू समय अंतराल। समय अंतराल देखो नौ मिनट लेट है, सात मिनट पहले ही पहुंच गई, तो नौ मिनट लेट सात मिनट पहले, बोलो Time डिफरेंस कितना हुआ? एक नौ मिनट लेट है, एक सात मिनट पहले है, अंतर बोलो कितना हुआ? सोलह मिनट का। मिनट को बदलो घंटों में, किसका भाग दे दूंगा? साठ का, क्योंकि इसने कहा समय अंतराल घंटों में होना चाहिए, पर ये सोलह तो मिनटों में था, साठ का भाग दे दिया, घंटों में चेंज हो गया। बोलो सही? हाँ जी हाँ जी हाँ जी।
हाँ जी, चारों पंजे बीस एकम बीस, बीस तिया साठ, सोलह बट्टे तीन बोलो कितना होता है, पांच पॉइंट तीन तीन। यहां लिखो ना, जगह खूब पड़ी है। सोलह में तीन का भाग दिया, तीनों पंजे पंद्रह, तीन तीन किलोमीटर। बोलो उत्तर आ गया पांच पॉइंट तीन तीन किलोमीटर। बोलो सही है क्या? बिल्कुल सही है, सही है। हाँ जी हाँ जी हाँ जी, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। बोलो बात समझ में आ रही है ना, टकाटक आ रही है, सेटो सेट है। हाँ जी हाँ जी हाँ जी, ठीक है। अरुण जब चार की चाल से विद्यालय जाता है तो बारह मिनट लेट पहुंचता है, और जब वह पांच की चाल से जाता है तो छह मिनट लेट पहुंचता है। घर से विद्यालय की दूरी बताओ। वापस वही दूरी पूछी है, क्या पूछी है? दूरी पूछी है। अरे बोलो दूरी बराबर चालों का गुणा, चालों का गुणा बटा चालों का अंतर, चालों का गुणा बटा चालों का अंतर इंटू बोलो फॉर्मूला क्या? समय अंतराल। अरे फॉर्मूला क्या? समय अंतराल, वो भी किसमें? घंटों में। सही है, लगाओ लगाओ लगाओ। दूरी बराबर चालों का गुणा बोलो, चार की चाल इंटू पांच की चाल, चालों का गुणा बटा चालों का अंतर मतलब एक। समय अंतराल देखो, बारह मिनट लेट, छह मिनट लेट, बारह मिनट लेट, छह मिनट लेट। बोलो गैप कितने मिनट का रहा? छह मिनट का। अरे भाई बारह मिनट लेट, छह मिनट लेट, तो गैप कितने मिनट का रहा? केवल छह मिनट का रहा। बोलो गैप कितने मिनट का? केवल छह मिनट का। पर ये मिनटों में दे रखा है, हमें चाहिए घंटों में। हम बोलो किसका भाग दे दूं? साठ का। मिनट को घंटे में बदलना है, साठ का भाग देना बनता है बॉस। चारों पंजे बीस एकम बीस, बीस तिया साठ। बोलो कितने किलोमीटर? दो किलोमीटर। किसी के तीन किलोमीटर आ रहा था, वो गलत है, दो किलोमीटर आएगा। सही है क्या? हाँ जी, बहुत बढ़िया कर रहे हो, बहुत बढ़िया। हाँ जी हाँ जी हाँ जी। एक लड़का अपने घर से तीन की चाल से जाता है, स्कूल जाता है, वेरी गुड, और दो की चाल से वापस आता है, जाता है दौड़ता दौड़ता आता है होले होले, क्या पता स्कूल में कुछ मामला चल रहा हो। यदि आने जाने में टोटल पांच घंटे का समय लगता है तो स्कूल और घर के बीच की दूरी बताओ। ठीक है, देखो स्कूल में अगर मन लगे तो अपन दौड़ते दौड़ते जाएं, पढ़ाई में नहीं भी लगे तो कहीं और लगाओ, है ना। <laughs> मन लगना जरूरी है, एक बार मन लग जाए ना स्कूल में। ऐसा दोस्तों होता है, मैं बताऊं, मतलब आपका मान लो कहीं मतलब रोज जाना है, जैसे बच्चे हो तो स्कूल जाना है, थोड़े बड़े हुए तो कॉलेज जाना है, थोड़े बड़े हुए तो जॉब पे जाना है या नौकरी पे जाना है, है ना। अगर मन नहीं लगे, स्कूल का मन नहीं लगे तो स्कूल में कोई ना कोई मामला सेट कर दो।
जहां आपको आनंद मिलता हो। कॉलेज जाना है, कॉलेज का मन नहीं लग रहा है तो कुछ ना कुछ मामला देख लो और आनंदित रहो, ऐसे मतलब मन पड़। नौकरी पे जा रहे हो तो वहां भी कुछ ना कुछ देख लो, हर एक पल कुछ एक पल देख लो कि यार ये पल मुझे वहां हर पल मतलब मिलेगा तो मैं वहां जाऊं, दौड़ता हुआ जाऊं। बस दोस्तों इस लड़के ने भी वही किया, स्कूल जा रहा है तीन की चाल से भागता हुआ जा रहा है क्योंकि कुछ मामला है वहां पर उसके, और आ रहा है दो की चाल से, मतलब घर पे उसका मन नहीं लग रहा है, ठीक है ना। पूछी क्या है दूरी। बहुत बढ़िया दोस्तों, बहुत बढ़िया, इन लड़कों का तो क्या कहना बोलो। चालों का गुणा। अब दोस्तों आपकी सोच पे निर्भर करता है कि मैंने जो मामला बोला है आप किस मामले को सोचो। चालों का योग है ना, मैंने तो कुछ पॉजिटिव ही बोला है, अब आप लोग पता नहीं किस मामले की ओर अपना दिमाग लगाओ, वो आपका दोस्तों दिमाग होना चाहिए। मैंने कुछ भी गलत नहीं बोला, मैंने बोला मामला सेट होना चाहिए। तो मामले पॉजिटिव भी होते हैं, तुम्हारा दिमाग काम करे तुम नेगेटिव भी सोच लो, ऐसा मेरा कोई विचार नहीं है, ठीक है ना। हाँ जी हाँ जी। तो चालों का गुणा बटा चालों का योग इंटू कुल समय, ठीक है। अब आप कहोगे सर यहाँ, हाँ हाँ सर यहां मतलब है ना ये योग वाला फॉर्मूला क्यों लगाया, अभी तो अंतर वाला लगवा रहे थे। अरे भैया ऐसा है कि यहां टोटल Time दे रखा है, यहां आने में लेट पहुंचने में जल्दी ऐसा कुछ भी नहीं दे रखा है, यहां टोटल Time दे रखा है। तो जब टोटल Time दे रखा हो तो यहां भी टोटल स्पीड आएगी। अगर यहां Time का डिफरेंस दे रखा है तो यहां भी चालों की डिफरेंस आएगा, है ना। हाँ हाँ, लव you to बेटा, लव you to. चलिए आओ दोस्तों, चालों का गुणा बोलो, चालों का गुणा कितना, तीन इंटू दो, चालों का योग तीन प्लस दो इंटू कुल समय कितने घंटे, पांच घंटे। ये जितने भी बच्चे हंस हंस के मुंडे भेज रहे हैं ना, हंस, हंसने वाले, ये सारे नेगेटिव बच्चे हैं, ये सारे उल्टा सोच रहे हैं मामला वाला। मैंने मामला पॉजिटिव वे में बोला है, आप जो ये हंसते हुए मुंडे भेज रहे हो ना कब से ही ही करते, वो सारे के सारे कुछ गलत सोच के हंस रहे हैं, बस ये तो तय है। चालों का गुणा बटा चालों का योग इंटू कुल समय, ठीक है। बोलो तीन दूनी छह बटा तीन और दो पांच इंटू पांच, पांच से पांच कट गया, बोलो कितने किलोमीटर आ गया, छह किलोमीटर आ गया। बोलो आया क्या आंसर? बिल्कुल आया। हाँ जी हाँ जी। सर आपने क्या देखा? मैंने तो आपको देखा यार, मेरे इतने अच्छे अच्छे बच्चे मेरे को मिलेंगे इसलिए मैं तो रोज आता हूं Time पे आपकी क्लास लेने के लिए स्पेशली, कि यार मुझे यूट्यूब वाले बच्चे मुझे मिलेंगे और मैं उनसे चर्चाएं करूंगा, इसलिए मैं आता हूं। तो मेरा मामला आप लोगों के साथ सेट है, है ना। और तुम ये जो दांत काट रहे हो ना, ये सारा का सारा शो हो रहा है कि तुम नेगेटिव सोच रहे हो, है ना। आगे देखो, सोहन अपनी चाल का तीन बटा पांच से चलकर किसी स्थान पर पच्चीस मिनट पर पहुंच जाता है। यदि वह अपनी वास्तविक चाल से चले तो उसे कितना समय लगेगा? ठीक है, हाँ जी आओ, हाँ जी हाँ जी, देखो आ, एक तरफ ले लो वास्तविक, एक तरफ ले लो वास्तविक चाल, एक तरफ क्या ले लो वास्तविक ले लो, और एक तरफ ले लो परिवर्तित। एक तरफ वास्तविक और एक तरफ बोलो परिवर्तित। चाल की बात करूं, अगर मैं बात करूं चाल की, अगर मैं बात करूं चाल की, तो सोहन अपनी चाल का तीन बटा पांच से चलकर, मतलब जो खुद की ओरिजिनल स्पीड है उससे नहीं चलकर तीन बटा पांच से चलता है। तो मान लिया वास्तविक चाल अगर एक है तो परिवर्तित चाल बोलो तीन बटा पांच। वास्तविक चाल मैंने मान ली उसकी एक है, परिवर्तित चाल बोलो क्या हो जाएगी तीन बटा पांच। तो बोलो चाल बराबर पांच एकम पांच, बोलो पांच रेशियो कितना आ गया तीन आ गया। बोलो सही है क्या? बोलो पांच रेशियो तीन आ गया। ओरिजिनल स्पीड एक थी, परिवर्तित तीन बटा पांच हो गई, बोलो पांच एकम पांच रेशियो तीन आ गया। ठीक है, चाल अगर पांच तीन है तो समय बोलो कितना आ गया तीन पांच। चाल अगर पांच तीन है तो समय बोलो कितना आ गया तीन पांच, क्योंकि चाल हमेशा समय का उल्टा होता है। कैसे? मान लो आपकी चाल बढ़ी तो आपको समय कम लगेगा, और अगर आपकी चाल कम है तो आपको समय ज्यादा लगेगा। चाल समय का संबंध हमेशा उल्टा फुल्टा होता है। चाल बढ़ी तो समय कम, चाल घटी तो समय ज्यादा। इसलिए अगर चाल पांच तीन है तो समय तीन पांच। क्वेश्चन कहता तीन बटा पांच से चलकर पच्चीस मिनट लगते हैं। क्वेश्चन कहता तीन बटा पांच से चलकर पच्चीस मिनट लगते हैं, हम कहते हैं पांच मिनट लगते हैं। बोलो क्वेश्चन कहता पच्चीस मिनट, हम कहते हैं पांच मिनट। क्या बना दिया जोड़ा? अरे क्या बना दिया जोड़ा? ये पूछा है, ओरिजिनल समय पूछा है, तीन से गुणा कर दो। पचम पच्चीस, पांच तीन पंद्रह, बोलो कितना? पंद्रह मिनट। बोलो सही है क्या? कितने मिनट? पंद्रह। कुछ बच्चे शॉर्टकट भी कर रहे होंगे, पता है कैसे? कुछ बच्चे बड़े होशियार हैं, वो क्या कर रहे होंगे, पच्चीस मिनट को गुणा कर रहे होंगे सीधा सीधा तीन बटा पांच से, पांचम पच्चीस, पांच तीन पंद्रह। लो जी सर उत्तर आ गया, सर हमारा उत्तर आपसे भी पहले आया। कुछ बच्चे कर रहे होंगे जी, कुछ बच्चे बड़े नोटेरियस होते हैं, वो कह रहे हैं सर आपने ऐसे पंद्रह मिनट लाए, हम तो ऐसे ही लेके आ जाएंगे। पच्चीस मिनट को तीन बटा पांच से गुणा कर दो यानी पंद्रह मिनट।
सही है, मैं नहीं कहता ये गलत है, बट ये हर जगह पास नहीं होती, ये चीज हर जगह सेटिस्फाई नहीं होती है, कई जगह ये दिक्कत भी करेगी। इसलिए मैंने आपको इस तरीके से बताया जो कभी भी दिक्कत नहीं करे। ऐसे भी करोगे तो दिक्कत तो थोड़ी रहेगी। हाँ से मिंडी से मिंडी कट नहीं किया, कहां से मिंडी काटू, मिंडी है तो को नहीं। आओ आगे बढ़ते हैं। कोई व्यक्ति अपनी चाल का सात बटा ग्यारह से चलकर बाईस मिनट में पहुंच जाता है। यदि वह अपनी वास्तविक चाल से चलता है तो उसे कितने समय की बचत होगी? क्या बोला है? बचत होगी। आओ, एक तरफ है वास्तविक, प्यारे मित्रों, एक तरफ है वास्तविक और एक तरफ है परिवर्तित। एक तरफ चाल है वास्तविक और एक तरफ चाल क्या है? परिवर्तित। ठीक है, चाल को ले, बोलो बोलो चाल। व्यक्ति अपनी चाल का सात बटा ग्यारह से चलकर, मान लो उसकी वास्तविक चाल अगर एक है, मान लो उसकी वास्तविक चाल अगर एक है, तो बताओ उसकी परिवर्तित चाल क्या होगी? सात बटा ग्यारह। वास्तविक चाल अगर एक है तो परिवर्तित चाल सात बटे ग्यारह होगी। बोलो चाल का रेशियो क्या आ गया? ग्यारह एकम ग्यारह, रेशियो बोलो सात। सही है क्या? चाल अगर ग्यारह सात है तो समय बोलो क्या हो जाएगा? सात ग्यारह। चाल अगर ग्यारह सात है तो समय बोलो सात ग्यारह, क्योंकि चाल समय का क्या होता है? उल्टा। अरे क्या होता है? उल्टा। अच्छा, क्वेश्चन कहता बाईस मिनट में पहुंच जाता, क्वेश्चन कहता सात बट्टा ग्यारह से चलकर बाईस मिनट में पहुंचता है, हम कहते हैं सात बट्टा ग्यारह से चलकर ग्यारह मिनट में पहुंचता है। बोलो क्या बना दिया? जोड़ा। हर जगह बनाते हैं हम जोड़ा, हर जगह बनाते हैं हम जोड़ा। कह रहा है उससे कितने समय की बचत होती, बचत पूछ रहा है। यहां सात मिनट लगते हैं, यहां ग्यारह मिनट लगते हैं। बोलो बचत कितने मिनट की कर सकते हो? चार मिनट की। अगर ओरिजिनल स्पीड से चलता तो चार मिनट कम लगते, यहां तो चार मिनट ज्यादा लग रहे हैं। तो समय की अगर आपको बचत चाहिए, बचत, तो गुणा कर दो चार से। ग्यारह दूना बाईस, चार दूनी आठ, अरे चार दूनी आठ, सही है क्या? हाँ जी हाँ जी, बोलो आ गया। चौदह नहीं आएगा दोस्त, आठ में आएगा, आठ मिनट। हाँ जी हाँ जी, ठीक है ठीक है। सविता अपनी चाल का तीन बट्टा चार से चलकर पंद्रह मिनट लेट पहुंचती है। इस बार क्या है? लेट पहुंचती है। यदि वह अपनी वास्तविक चाल से चलती तो उसे कितना समय लगता? आओ वही तरीका दोस्तों, यही तरीका बेस्ट है। इस तरीके से आप दोस्तों इस टाइप के कैसे भी भारी से भारी क्वेश्चन कर पाओगे। ये बेसिक पढ़ा रहा हूं, बेसिक अगर समझ में आ गया तो पूरा टॉपिक ही वैसे तो बेसिक है। सविता अपनी चाल का तीन बट्टा चार से चलकर, मान लो वास्तविक चाल एक है तो परिवर्तित चाल क्या है? तीन बट्टा चार। मान लो अगर वास्तविक चाल एक है तो परिवर्तित चाल कितनी है? तीन बट्टा चार। अच्छा समय बोलो, आ, समय नहीं, पहले चाल को सीधा करो। चार एकम चार, रेशियो बोलो तीन, चार एकम चार, यहां कितना आ जाएगा तीन। समय बोलो, बोलो समय कितना आ जाएगा तीन रेशियो चार। चाल चार तीन है तो समय बोलो कितना हो जाएगा, तीन चार हो जाएगा, क्योंकि चाल समय का उल्टा होता है। कह रहा है पंद्रह मिनट लेट पहुंचती है, पंद्रह मिनट लेट, यहां तीन मिनट लगता है, यहां चार मिनट लगता है, बोलो कितने मिनट लेट, एक मिनट लेट। क्वेश्चन तो कहता पंद्रह मिनट लेट, क्वेश्चन तो कहता पंद्रह मिनट लेट, हम कहते हैं एक मिनट लेट। बोलो लेट बट्टा लेट क्या बनाया, जोड़ा। लेट बट्टा लेट क्या बनाया, जोड़ा। पूछा है वास्तविक चाल से चलती तो कितना समय, वास्तविक चाल का समय बोलो तीन। अरे वास्तविक चाल का समय बोलो किससे गुणा कर दूंगा, तीन से। बोलो पंद्रह तीन पैंतालीस, बोलो आया क्या। एक निवेदन करना चाहूंगा आपको, हाँ जी हाँ जी, एक निवेदन करना चाहूंगा आप सभी को, मतलब बहुत ध्यान से दोस्तों सुनना। जैसे कमेंट आते हैं, ठीक है, कमेंट आते हैं आते हैं आते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। जो कमेंट में जो कोई बच्चा या बच्ची कोई क्वेश्चन अगर पूछ रहा है, मान लो कोई भी मैथ का क्वेश्चन वो डाल रहे हैं, टाइप करके मेहनत भी कर रहे हैं, क्वेश्चन डाल रहे हैं। अब मैं जैसे पढ़ा रहा हूं समय और चाल, आप कोई बीच में कोई क्वेश्चन पूछ रहा है या पूछ रही है कि प्रॉफिट एंड लॉस का कोई सवाल पूछ रही है या पूछ रहा है कोई, तो अगर मैं नहीं करवा पा रहा हूं, जैसे मैं यहां पर बिजी हूं, मैं वहां पढ़ के सॉल्यूशन बीच में नहीं करवा पाऊंगा, तो आप में से अगर कोई विद्यार्थी जिसकी मैथ्स अच्छी है और उसने इस क्वेश्चन को पहले से ही कर लिया है, तो मैं जब तक ये सवाल कर रहा हूं तब तक आप उस प्रश्न का उत्तर दो आप उसको कि इसका इस प्रश्न का उत्तर ये आएगा। इससे क्या होगा ना, एक संयुक्त स्टडी होगी, संयुक्त स्टडी। किसी ने सवाल पूछा, शिक्षक अगर बिजी है तो अपन क्लास में क्या होता था, पड़ोस में बैठा हुआ दोस्त उसको पूछता है यार टीचर तो बिजी है, तू बता यार ये सवाल कैसे होगा। तो अगर मैं बिजी हूं तो आप उसकी हेल्प करो, आप उसको सवाल का सॉल्यूशन उसको भेज दो शॉर्टकट में, या उसका आंसर उसको आप भेज दो। उससे क्या होगा कि उस कमेंट वाले के क्वेश्चन को भी आंसर मिलेगा, वो भी खुश होगा कि मैं इस चैनल पे आके वीडियो देख रही हूं और मेरे क्वेश्चन का आंसर भी मुझे मिल रहा है। मैं नहीं दे पा रहा हूं तो आप इतना तो मेरे लिए कर ही सकते हो। बोलो मेरे लिए करोगे या नहीं? इतनी तो मैथ्स आपकी अच्छी है कि आप छोटे छोटे क्वेश्चन को तो ऐसे ही उत्तर दे सकते हो, सही है कि नहीं? तो आप दिया करो दोस्तों। आगे से अब ध्यान रखना है, कोई भी क्वेश्चन स्क्रीन के ऊपर आता है आप उसका आंसर दो, ठीक है। और मुझे कभी Time मिला तो मैं उसका आंसर दे दूंगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ता हूं।
हाँ जी हाँ जी, बढ़िया। किसी दूरी को तय करने के लिए ए और बी की चालों का रेशियो तीन रेशियो चार है। वेरी गुड, एक बच्चे ने आंसर दिया है, बहुत बढ़िया। ये बच्चे बड़े मेरे काम के हैं, आप लोग हो बड़े मस्त दोस्तों। एक बच्चे ने सॉल्यूशन के साथ उसको आंसर दिया है एट the rate करके, बहुत बढ़िया लगा मुझे, बहुत बढ़िया। किसी दूरी को तय करने के लिए ए और बी की चालों का अनुपात तीन चार है। गंतव्य स्थान पर पहुंचने को पहुंचने में ए को बी से तीस मिनट ज्यादा लगते हैं, तो गंतव्य स्थान पर पहुंचने के लिए ए को समय कितना लगेगा? देखो, हमें ए और बी की चालों का रेशियो दे रखा है, हमें ए और बी की चालों का रेशियो दे रखा है तीन रेशियो चार। चालों का रेशियो क्या दे रखा है? तीन रेशियो चार। अच्छा, चाल अगर तीन चार है तो समय बोलो चार तीन, सही है। कह रहा है तीस मिनट ज्यादा, बोलो इधर कितने मिनट ज्यादा लग रहा था? एक मिनट। अरे सही बोल रहा हूं ना, कितने मिनट ज्यादा? एक मिनट। क्वेश्चन कहता तीस मिनट ज्यादा, हम कहते हैं एक मिनट ज्यादा, ज्यादा बट्टा ज्यादा क्या बना दिया? जोड़ा। पूछा है ए को कितना समय लगेगा, ए का समय पूछा है, बोलो गुणा किससे कर दूंगा? चार से। एक सौ बीस मिनट, एक सौ बीस मिनट का मतलब कितने घंटे? दो घंटे। अरे बोलो कितने घंटे? दो घंटे। बात समझ में आ गई क्या? बहुत बढ़िया। एक बस बिना रुके नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा की औसत चाल से जाती है, बिना रुके, रुक नहीं रही है, बिना रुके, और वह रुक रुक कर, रुक रुक, अरे बाबा रुक, ऐसा कोई गाना भी है ना दोस्तों, वह रुक रुक कर साठ किलोमीटर प्रति घंटा की औसत चाल से जाती है, तो बताओ एक घंटे में कितने मिनट तक का विराम किया? मैंने आपको बताया था बेसिक, कोई बस मान लो एक शहर से दूसरे शहर गांव गांव होते हुए जा रही है तो रुक रुक कर जाएगी, तो इसने यही बोला है कि बताओ एक घंटे में, हाँ जी हाँ जी, thank you very much, कितने मिनट विराम किया। तो मैंने आपको बताया मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, प्रति घंटा विश्रांति काल, प्रति घंटा विश्रांति काल, प्रति घंटा विश्रांति काल, प्रति घंटा विश्रांति काल यानी per hour stay time, per hour, per hour stay time का फॉर्मूला दोस्तों क्या बताया था? चालों का अंतर, चालों का अंतर बटा समय अंतराल, चालों का अंतर बटा समय अंतराल इंटू बोलो साठ, इंटू बोलो साठ, बोलो उत्तर किस में आएगा? मिनट में आएगा। इंटू क्या करूंगा? साठ। मेरे प्यारे बच्चों चालों का अंतर बोलो, एक चाल नब्बे की है, एक चाल साठ की है, बोलो चालों का अंतर नब्बे माइनस साठ, अरे ये मैंने गलत लिखा है, वास्तविक चाल है ना यहां पर, तो वास्तविक चाल मैंने यहां तो ठीक लिखा था, फॉर्मूले में तो ठीक लिखा था ना, यहीं पर गड़बड़ करी थी। चालों का अंतर बटा वास्तविक चाल। बोलो वास्तविक चाल कितनी है? नब्बे। ओरिजिनल स्पीड तो नब्बे थी, रुक रुक कर चली, चाल साठ की हो गई। गुणा बोलो साठ, तीस दो बार, तीस तीन बार, नब्बे में साठ गया तीस, तीस बट्टा तीन इंटू दो, बोलो तीन से तीन गया बीस मिनट। मतलब एक घंटे में कितने मिनट का विराम हुआ है? बीस मिनट का विराम हुआ। कितने घंटे में? एक घंटे में बीस मिनट का विराम। बोलो बात समझ में आ गई? हाँ जी, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अगला देखो, किसी पहिए की त्रिज्या साढ़े तीन मीटर है, पहिए की जो रेडियस है वो साढ़े तीन मीटर है। यदि ये एक मिनट में साढ़े चार सौ चक्कर लगाती है तो उसकी गति बताओ। चाल पूछिए, चाल। पहले तो पता करना पड़ेगा एक चक्कर निकालने पर Distance कितना कवर होता है। Distance निकालो। परिधि, एक चक्कर, एक चक्कर का मतलब है, एक चक्कर का मतलब है वृत्त की परिधि, एक चक्कर का मतलब है वृत्त की परिधि, और वृत्त की परिधि बोलो क्या होती है? Two pi r. Two pi r का मतलब दो इंटू बाईस बटे सात इंटू are. Are कितना है? साढ़े तीन। सही है क्या? साढ़े तीन दूना कितना हो गया? सात। बोलो कितना आ गया? बाईस मीटर। मतलब एक चक्कर जब चक्का ये निकालता है, जब ये पहिया एक चक्कर निकालता है तो बाईस मीटर का Distance कवर। कितने मीटर का? बाईस मीटर का। ठीक है, अब एक मिनट में साढ़े चार सौ चक्कर, एक चक्कर में बाईस मीटर, तो बताओ साढ़े चार सौ चक्कर में Distance कितना? एक चक्कर में बाईस मीटर तो साढ़े चार सौ चक्कर में साढ़े चार सौ इंटू बाईस मीटर। बोलो सही है क्या? अच्छा, दूरी आ गई, समय कितने मिनट है? एक मिनट। एक मिनट का मतलब साठ सेकंड, एक मिनट का मतलब साठ सेकंड। उसकी क्या पूछी है? चाल पूछी है। प्यारे बच्चों चाल बराबर क्या होता है? अरे बोलो चाल बराबर दूरी बटा समय। चाल बराबर दूरी बटा समय। दूरी बोलो कितनी? दूरी है साढ़े चार सौ इंटू बाईस। समय बोलो कितना? समय है एक मिनट मतलब साठ सेकंड। दूरी साढ़े चार सौ इंटू बाईस है, समय बोलो कितना है? साठ सेकंड। बोलो जीरो से जीरो गया, तीन के पहाड़े से दो बार, तीन के पहाड़े से पंद्रह बार, दो एकम दो। क्या गलत बोला क्या मैं?
अरे कोई गलत तो नहीं बोल रहा हूं मैं, एक बार वापस देख लो। ये दूरी है और एक मिनट का मतलब साठ सेकंड है। ये हो गया मीटर, ये हो गया सेकंड। मीटर प्रति सेकंड में आएगा उत्तर, जबकि हमें चाहिए किलोमीटर प्रति घंटा में। तो मीटर प्रति सेकंड को गुणा कर दो अट्ठारह बटे पांच से किलोमीटर प्रति घंटा में कन्वर्ट करने के लिए करो। हाँ जी, अब बोलो क्या, जीरो से जीरो, ये तो पहले ही कट गया था। पांच नम पैंतालीस, छह ती अठारह, नौ ती सत्ताईस इंटू बाईस, बोलो सात दूने चौदह एक, सात दूने चौदह दो चौरानवे नौ पांच, बोलो कितना आ गया, पाँच सौ चौरानवे किलोमीटर प्रति घंटा। बोलो सही है क्या, पाँच सौ चौरानवे किलोमीटर प्रति घंटा। बोलो समझ में आ गई बात, कोई तकलीफ नहीं। अगला देखो, हाँ जी हाँ जी हाँ जी, एक कार को चालीस मीटर की दूरी तय करने में जितना समय लगता है उतना ही समय मिलिंद को पंद्रह मीटर दौड़ने में लगता है। Very good. जितने समय में कार दो किलोमीटर दूरी तय करेगी उतने ही समय में मिलिंद कितनी दूरी तय करेगा, यह हमें पूछा है। प्यारे बच्चों बहुत सिंपल है। चालीस मीटर, आ, एक तरफ आप ले लो कार को, एक तरफ आप ले लो मिलिंद को, एक तरफ ले लो कार, एक तरफ ले लो मिलिंद। अब देखो क्या सीन बनता है। कार चालीस मीटर तो मिलिंद पंद्रह मीटर। कार दो किलोमीटर, दो किलोमीटर मतलब दो हजार, तो मिलिंद कितना, यही पूछा है, ठीक है ना। अठारह बटा पांच कैसे आया? अरे मीटर प्रति सेकंड को कन्वर्ट किया ना यार, मीटर प्रति सेकंड को किलोमीटर प्रति घंटा में कन्वर्ट करने के लिए अठारह बटा पांच से मल्टीप्लाई किया। ये मीटर में था, ये सेकंड में था, तो मीटर प्रति सेकंड था ना, किलोमीटर प्रति घंटे में चेंज किया, ठीक है। अब देखो कार चालीस तो मिलिंद पंद्रह, कार दो हजार तो मिलिंद कितना। बहुत सिंपल, बट्टा लगा लो, बट्टा लगा लो, बराबर कर लो, बस। बोलो हाँ, जीरो से जीरो गया, चार एक बार, चार पचास बार, एक्स एकम एक्स, पंद्रह पांच पिचहत्तर, बोलो कितना आया, साढ़े सात सौ मीटर। बोलो कितना आया प्यारे बच्चों, साढ़े सात सौ मीटर आ गया। कोई तकलीफ तो नहीं? बहुत बढ़िया, बहुत शानदार कर रहे हो दोस्तों, बहुत जोरदार कर रहे हो, है ना। अगला देखो, सलीम को अपने घर से ऑफिस प्रतिदिन नौ बजे सुबह पहुंचना पड़ता है। यदि उसको घर से ऑफिस की दूरी बीस किलोमीटर हो और वह आठ किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलता है तो बताओ उसे ठीक समय पर पहुंचने के लिए घर से सुबह कितने बजे निकलना पड़ेगा। बहुत सिंपल है ये भी। अब देखो आठ की चाल है, बीस किलोमीटर दूरी है, समय निकाल लो। बोलो समय बराबर क्या होता है, दूरी बटा चाल होता है। बोलो सही लगाया क्या फॉर्मूला, सही लगाया क्या?
समय बराबर दूरी बटे चाल। बोलो दूरी कितनी? अरे बोलो दूरी कितने किलोमीटर? बीस किलोमीटर। चाल बोलो कितना? बोलो आठ किलोमीटर प्रति घंटा। समय बराबर दूरी बटे चाल, बोलो कितना आया? आठ दूनी सोलह, ढाई घंटे। अरे बोलो ढाई घंटे लगेंगे कहां पहुंचने में? ऑफिस पहुंचने में ढाई घंटे लगेंगे। वो चाहता है कि मैं सुबह सुबह नौ बजे पहुंच जाऊं। अगर नौ बजे पहुंचना है तो ढाई घंटे पहले वहां से निकलना पड़ेगा। बोलो ढाई घंटे पहले निकालो, नौ बजे पहुंचना है, ढाई घंटे पहले निकलना पड़ेगा। ढाई घंटे माइनस करो तो बोलो कितने बजेंगे? साढ़े छह। बोलो साढ़े छह ए एम, सुबह सुबह है ना, तो ए एम बोलो कितना आ जाएगा? साढ़े छह ए एम। बोलो आ रहा है क्या? हाँ जी हाँ जी, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। चलो चलो मित्रों बात समझ में आ गई ना, तो कितना हो जाएगा? साढ़े छह बजे। उम्मीद करते हैं आपको आज की पूरे घंटे भर की क्लास का आपने पूरा आनंद लिया होगा, हर एक बेसिक चीज को आपने पढ़ा होगा। जो बिल्कुल मैथ में कमजोर है उनका भी अब स्तर बढ़ने लगा होगा, ऐसी मुझे पूरी उम्मीद है दोस्तों। तो अब मिलेंगे आपसे वापस कल की क्लास में नए क्वेश्चंस के साथ। तो अभी मुझे घड़ी की टिक टिक कब से बुला रही है, गोयल सर बस करो अब आ जाओ, आपका समय समाप्त हुआ। चलिए फिर कोई दिक्कत नहीं, मिलेंगे आपसे कल की क्लास में। तब तक के लिए have a nice day, take care, bye bye.